बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। तो व्यूअर्स, आज मैंने बनाई है मटन की degi biryani, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनी है माशाल्लाह। तो ये बिरयानी मैंने कैसे रेडी की है तो आप लोगों के साथ ही मैं आज रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही टेस्टी बिरयानी बनती है, ये देगी स्टाइल में मैंने बनाई है। तो ये सिंधी स्टाइल आलू वाली बिरयानी है, आलू और मटन की। तो इसमें मैंने मटन यूज़ किया है और आलू मैंने बगैर छीले हुए जो है वो दो दो पीस में कट किए हुए हैं। प्याज और टमाटर इसमें जाएंगे और मेरा होममेड अपना हाथ का बनाया हुआ बिरयानी मसाला, आलू बुखारे, क्योंकि ये sindhi biryani है तो इसमें आलू बुखारे थोड़े ज़्यादा जाएंगे, और इमली का पल्प, और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट, ये चीज़ें इसमें ऐड होंगी और ऑयल इसमें जाएगा और ये कुछ गार्निश के लिए चीज़ें। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में ऑयल ऐड करेंगे और उसमें ब्राउन करेंगे हम जो है ऑनियंस को। प्याज को अच्छी तरह से हम ब्राउन, गोल्डन ब्राउन करेंगे। बहुत ही मज़े की ये degi biryani Sindhi स्टाइल की बनती है और मैं अपने घर में अक्सर बनाती हूँ और बहुत ही माशाल्लाह अच्छी बनती है, तो आप ज़रूर देखिएगा। तो अदरक लहसुन इसमें ऐड किया मैंने और अदरक लहसुन ऐड करने के बाद अब मटन इसमें ऐड करूँगी ताकि इसकी जो खुशबू है वो इसमें बिल्कुल मिक्स हो जाए। और हम मीट को भी अच्छी तरह से भून लेंगे। चिकन हो या मटन, अच्छी तरह से इसको फ्राई करना ज़रूरी होता है। जब तक इसका जो कलर है वो वाइट हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी बिरयानी मसाला, आलू बुखारे और इमली का पल्प और टमाटर, और इसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी। तो तब तक प्लीज़ आप व्यूअर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और मेरी प्लीज़ रेसिपीज़ को लाइक करें, शेयर करें और बेल को प्रेस करना प्लीज़ ना भूलें, ताकि जो मेरी मज़े मज़े की सिंधी स्टाइल और बहुत सारी स्टाइल की रेसिपीज़ आती रहती हैं वो आप तक पहुंच सकें और आप इंजॉय कर सकें मेरी रेसिपीज़ को। Thank you.
आलू मैंने इसमें ऐड किए। आलू के मैंने दो दो पीस में कट किए हैं क्योंकि मटन जब तक गलेगा तो ये भी उसके साथ अच्छी तरह से गल जाएंगे। और ये बड़े पीसेस मुझे बहुत अच्छे लगते हैं बिरयानी में। तो आलूओं की मैंने स्किन जो है वो रिमूव नहीं की थी, ये ऐसे करने से ये और ज़्यादा टेस्टी मज़ेदार बनते हैं। तो ये हमारा कोरमा जो है रेडी हो रहा है। तो मैं इसमें पानी ऐड करूँगी ताकि अच्छी तरह से मटन गल जाए। उसको कुछ देर के लिए कवर करेंगे और फिर हम इसे चेक करेंगे। अगर ज़रूरत होगी तो हम इसमें और पानी ऐड करेंगे। हरी मिर्चें इसमें मैंने ऐड की क्योंकि मुझे बिरयानी में हरी मिर्चें बहुत ही अच्छी लगती हैं, तो मैं ज़रूर ज़्यादा ऐड करती हूँ। तो हम चेक करेंगे कि ये जो हमारा मटन है अच्छी तरह से गल चुका है। तो अभी इसमें थोड़ी कसर बाकी है, तो मैं इसके जो आलू हैं वो इसको ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं, तो मैं इसको निकाल रही हूँ आलूओं को, क्योंकि इसको भी अगर हम इसके साथ करेंगे तो फिर ये ओवर कुक हो जाएंगे, गल जाएंगे ज़्यादा और इसकी जो शेप है वो ख़राब हो जाएगी। तो इनको मैं निकाल रही हूँ। फिर मैं जो लेयर लगाऊंगी तो उस टाइम इसको मैं फिर बिरयानी में ऐड करूँगी। तो अभी गोश्त को गलाने के लिए थोड़ा सा और पानी मैंने ऐड किया और ये अच्छी तरह से मटन गल चुका है। और इसमें मैंने हरा मसाला ऐड किया और उसकी जो ग्रेवी हमें चाहिए उतनी रखनी है, ज़्यादा शोरबा भी नहीं होना चाहिए। तो थोड़ी सी थिक सी हमें ये ग्रेवी कौरमे की चाहिए। और मैं इसको ले लगाऊंगी हांडी में, क्योंकि मैं अक्सर जो है बिरयानी हांडी में ही पकाना अच्छा लगता है मुझे, इससे और ज़्यादा टेस्टी और अच्छी बिरयानी मेरी बनती है। अभी इसमें मैंने सबसे पहले चावल ऐड किए और उसके बाद मैंने इसमें ऐड किए टमाटर और हरा मसाला, और फिर दूसरा लेयर जो है मैंने इसमें लगाया सालन का। इसी तरह फिर चावल और फिर उसके बाद कौरमा ऐड करूँगी और इसी तरह तीन चार लेयर्स लगाऊंगी। बहुत ही मज़े की सिंधी देगी स्टाइल बिरयानी ये ज़रूर आप ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आखिर में जो आलू हमने निकाल के रखे थे वो इसमें ऐड करेंगे और थोड़ा सा ग्रेवी इसके ऊपर भी रख दूँगी।
और फूड कलर इसके ऊपर ऐड करेंगे और हरा मसाला। फूड कलर जो है मैंने जो लेमन कलर है वो ऐड करूँगी। आपके पास ना हो तो आप जर्दे का जो जर्द येलो कलर है वो भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए माशाल्लाह मज़ेदार सी मटन degi biryani रेडी है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी फैमिली को खिलाइएगा और हमें अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन। और अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।